ये है class tenth history chapter nine forward bloc and the Indian National Army means INA। ठीक है, इसमें दो ही टॉपिक पढ़ने हैं, forward bloc क्या है उसके ऑब्जेक्टिव के बारे में, और indian national army क्या है और उसके ऑब्जेक्टिव के बारे में पढ़ना है, उसके फॉर्मेशन के बारे में पढ़ना है। ठीक है, सिर्फ इतने ही टॉपिक्स पढ़ने हैं और जो भी टॉपिक्स हैं वो रिड्यूस कर दिया गया है सिलेबस से। स्टार्ट करते हैं। पहले हम देखते हैं forward bloc क्या है। Forward bloc है एक, forward bloc क्या है, ये एक पार्टी है। किनकी पार्टी है? सुभाष चंद्र बोस की। सुभाष चंद्र बोस की जो थिंकिंग थी वो थोड़ा अलग थी और जो गांधी जी की थी वो थोड़ा सा अलग थी। मीन्स गांधी जी कांग्रेस से थे, सुभाष चंद्र बोस ने एक नई पार्टी बनाई forward bloc. क्यों बनाई? क्योंकि दोनों लोग की थिंकिंग अलग थी। जो गांधी जी थे वो बिना वॉयलेंस के, जो भी काम हो वो बिना वॉयलेंस के होना चाहिए था, बिना मारपीट के, बिना झगड़ा के, बिना खून खराबा के, है ना, ऐसे होना चाहिए था। और जो सुभाष चंद्र बोस थे वो क्या चाहते थे कि हमें चाहे लड़ाई करना पड़े, चाहे जो भी करना पड़े, हमें किसी भी कंडीशन में हमें क्या करना है, इंडिया को इंडिपेंडेंट करना है, हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए। समझ में आया कि गांधी जी की थिंकिंग अलग थी, वो बिना वॉयलेंस के, मतलब बहुत शांत तरीके से इंडिया का इंडिपेंडेंस चाहते थे कि इंडिया हमारी क्या हो जाए, इंडिपेंडेंट हो जाए। और जो सुभाष चंद्र बोस थे वो क्या कह रहे थे कि शांति से हमारी जो इंडिया है वो इंडी इतनी जल्दी इंडिपेंडेंट नहीं हो पाएगी। ठीक है, इस वजह से उन्होंने क्या कहा कि हम किसी भी कंडीशन में हमें क्या करना है, इंडिया को इंडिपेंडेंट करना है, कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए। इसलिए उन्होंने क्या किया, एक अपनी एक खुद की नई पार्टी बना दी, forward bloc. ठीक है, सुभाष चंद्र बोस जब forward bloc बनाए कब, थ्री मई 1939 को। थ्री मई 1939 को सुभाष चंद्र बोस ने forward bloc बना दिए। ठीक है, इससे क्या हुआ कि जब ये पार्टी बन गई तब प्रेसिडेंसी जो वहाँ की थी बंगाल की, बंगाल की प्रेसिडेंसी से सुभाष चंद्र बोस को हटा दिया गया, क्योंकि बंगाल के प्रेसिडेंट बना दिए गए थे। प्रेसिडेंसी जो है वो किनके कंट्रोल, मतलब किनके हाथ में दे दी गई थी, सुभाष चंद्र बोस के हाथ में।
लेकिन जब ये forward bloc पार्टी बना लिए तब उन्हें बंगाल की प्रेसिडेंसी से हटा दिया गया। ठीक है, किससे? बंगाल प्रेसिडेंसी से। और क्या किए? और कांग्रेस, कांग्रेस की कोई भी मतलब कोई भी चीज़ जो थी, जो भी मीटिंग्स, मतलब जो भी कांग्रेस की चीज़ें थी, कांग्रेस का जो डिपार्टमेंट था उसमें सुभाष चंद्र बोस को कोई भी इंटरफेयर करने नहीं दिया गया कि सुभाष चंद्र बोस जो हैं वो कांग्रेस के किसी भी डिपार्टमेंट में इंटर नहीं कर सकते हैं। ठीक है, समझ में आया? डिपार्टमेंट से भी हटा दिया गया। और मतलब जब सुभाष चंद्र बोस की forward bloc पार्टी बनने से उन्हें बंगाल प्रेसिडेंसी से भी हटा दिया गया और कांग्रेस के डिपार्टमेंट में इंटरफेयर करने से भी रोक दिया गया था, उसमें शामिल होने से भी मना कर दिया गया था। ठीक है, forward bloc पार्टी कब बनी? 3 मई 1939 को बनी। ये समझ में आ गया। नेक्स्ट है इसके ऑब्जेक्टिव्स देखते हैं। ऑब्जेक्टिव मतलब कि सुभाष चंद्र बोस का मेन एम क्या था, forward bloc पार्टी बनाने का मेन एम क्या था और क्या किए? Group of leftist and socialist. वो forward bloc की हेल्प से एक ऐसा ग्रुप बनाना चाहते थे। किसका ग्रुप? लेफ्टिस्ट और सोशलिस्ट का। मतलब लेफ्टिस्ट मतलब जिनके पास मतलब जो उनकी इकोनॉमिक कंडीशन है वो भी सही हो, मतलब उनके पास वेल्थ हो, पैसे हो, और वो कोई भी जाति धर्म ये सब चीज़ों को ना मानते हों। ठीक है, उन लोगों का ग्रुप। और सोशलिस्ट, सोशलिस्ट यानी जो सोशल वर्कर थे, ठीक है, वो भी क्या, जो रिलीजन को, किसी भी रिलीजन को, किसी भी कास्ट को नहीं मानते थे। ठीक है, सबको सबसे इक्वली बिहेवियर था उनका। ऐसे लोगों को वो क्या किए, उनका ग्रुप बनाया गया। किसका ग्रुप बनाए? लेफ्टिस्ट का और सोशलिस्ट का। समझ आया? दूसरा है पूर्ण स्वराज। पूर्ण स्वराज का मतलब है कंप्लीट इंडिपेंडेंस। पूर्ण स्वराज का मतलब क्या है? कंप्लीट इंडिपेंडेंस की हमें क्या करना है, हमें सब लोग, हमें चाहिए क्या, पूर्ण स्वराज चाहिए, हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए कि इंडिया से पूरी तरह से ब्रिटिशर्स क्या हो जाएं, यहाँ से चले जाएं और जो भी कंट्रोल हो इंडिया पर वो सिर्फ किसका कंट्रोल हो, इंडियंस का ही हो, चाहे वो इंडस्ट्रीज़ हो, चाहे वो आ, किसी भी स्टेट मतलब रूल करने के लिए हो, कोई भी गवर्नमेंट हो, वो सिर्फ कहाँ की होनी चाहिए, इंडियंस ही होने चाहिए। ठीक है, इंडिया पर सिर्फ कौन रूल करेंगे, इंडियंस ही। गवर्नमेंट किसकी होनी चाहिए, इंडियंस की। ठीक है, तो वो सुभाष चंद्र बोस का मेन एम था forward bloc बनाने का कि हमें क्या चाहिए, पूर्ण स्वराज चाहिए, कंप्लीट इंडिपेंडेंट बनाना है इंडिया को। ठीक है, इसलिए हमें स्ट्रगल करना है, हमें स्ट्रगल करना है, हमें किसी भी कंडीशन में इंडिया को इंडिपेंडेंट बनाना है। ठीक है, नेक्स्ट है reorganising agriculture and industries. Reorganising agriculture and industries का मतलब है कि जैसे जो ब्रिटिशर्स थे वो एग्रीकल्चर पर भी उनका कंट्रोल था, वो जो चाहते थे वो फार्मिंग करवाते थे, जो क्रॉप्स चाहते थे, इंडिगो चाहते थे वो, तो वही चीज़ें फार्मर से उसको लगवाते थे, वही फार्मिंग करवाते थे। ठीक है, और इंडस्ट्रीज़ वो अपनी ही इंडस्ट्रीज़ खोलते थे, उसमें उन्हीं का कंट्रोल था। ठीक है, सिर्फ वर्कर्स इंडियंस के रखे जाते थे और उनसे ज़बरदस्ती काम कराए जाते थे। ठीक है, तो ये पार्टी क्या चाहती थी कि हमें रीऑर्गेनाइज करना है, मतलब जो भी एग्रीकल्चर होगा, जो भी एग्रीकल्चर की जाएगी, जो भी फार्मिंग की जाएगी, वो कैसी की जाएगी, इंडियंस के, मतलब इंडियंस जो चाहेंगे वो वहाँ पर ग्रो करेंगे। ठीक है, इंडियंस जैसा चाहेंगे, मतलब जहाँ पर चाहेंगे वहाँ पर ग्रो करेंगे, जितना चाहेंगे उतना ग्रो करेंगे। ब्रिटिशर्स क्या करते थे, ज़बरदस्ती फोर्स करते थे कितने लैंड एरिया पर, इतने एरिया पर क्या करना है, ये चीज़ें ग्रो करनी है, इंडिगो ग्रो करनी है, क्योंकि इंडिगो जो है वो कॉस्टली थी। इंडिगो ब्लू कलर ब्लू कलर के लिए यूज़ किया जाता था। इंडिगो यहाँ पर खेती किए, इसको अपने यहाँ ब्रिटिशर्स मतलब ब्रिटेन में ले गए, जो भी ब्रिटिशर्स थे यहाँ पर वो कहाँ ले गए, ब्रिटेन में ले गए। वहाँ से क्लोथ्स को कलर करके हर जगह बेचा जाने लगा। ठीक है, तो इस वजह से ज़्यादा खेती कराने लगी किसकी, इंडिगो की। इंडिगो की खेती करने से क्या होता था, जो सॉइल है उसकी फर्टिलिटी कम हो जाती थी, इनफर्टाइल हो जाती थी।
तो ये पार्टी क्या चाहती थी कि हम जो चीज़ें यहाँ पर ग्रो करना चाहें हम उसको ग्रो करेंगे, हम एग्रीकल्चर सिस्टम जो है वो हम अपने मन से चलाएंगे। ठीक है, इंडिया, इंडियंस के मन से ही इंडिया में जो भी एग्रीकल्चर हो रही है, जो फार्मिंग की जा रही है, वो इंडिया के लोगों के ही अनुसार की जाएगी। ठीक है, किसके अकॉर्डिंग की जाएगी? इंडियंस के अकॉर्डिंग। इंडस्ट्रीज़ जो है, इंडस्ट्रीज़ कौन ओपन करेंगे? इंडियंस की इंडस्ट्री होएगी। ठीक है, किसकी इंडस्ट्रीज होगी? इंडियंस की होगी। उस पर कंट्रोल किसका होगा? इंडिया के लोगों का होगा। जो वहाँ पर वर्कर्स काम करेंगे उनको वेजेस सही से दी जाएगी, मीन्स सबको इक्वली दी जाएगी, ज़बरदस्ती काम नहीं कराया जाएगा। सिर्फ उसी चीज़ की इंडस्ट्रीज बनाई जाएगी जिसकी हमें ज़रूरत है, है ना। तो ये सब चीज़ें रीऑर्गेनाइज की गई। forward bloc का ऑब्जेक्टिव क्या था कि हम क्या करें, एग्रीकल्चर सिस्टम को इम्प्रूव करें और इंडस्ट्रीज़ को इम्प्रूव करें, जो यहाँ पर ब्रिटिशर्स का कंट्रोल है उसको हटा दिया जाए। और abolition of zamindari system, abolition of zamindari system मतलब ज़मींदारी सिस्टम को ख़त्म करना। ज़मींदारी सिस्टम क्या है कि जैसे लैंड है, ठीक है, ये क्या है, ये लैंड है, ये लैंड किसकी है, मतलब है इंडिया में, लेकिन किसके कंट्रोल में है, ब्रिटिशर्स के कंट्रोल में है। अब ये ब्रिटिशर्स क्या कर रहे हैं, इस लैंड को दे रहे हैं फार्मर को कि इस लैंड पर तुम्हें क्या ग्रो करना है, इंडिगो ग्रो करना है, या जो भी अगर क्रॉप्स ग्रो कर रहे हैं, या ये भी कह रहे हैं कि इस लैंड में तुम जो भी ग्रो करोगे उसका वन फोर्थ पार्ट हमें चाहिए ही चाहिए, ज़बरदस्ती। ठीक है, ये लैंड उन फार्मर्स की नहीं है, लेकिन वो ब्रिटिशर्स जो हैं वो उस लैंड पर ज़बरदस्ती उनसे काम करवाते थे। समझ में आया? इसको क्या कर दिया गया, ख़त्म कर दिया गया। नेक्स्ट है right to work as fundamental right. Right to work, right to work मतलब हर इंसान काम कर सकता है और वो जो चाहे, मतलब जहाँ पर जैसे वो फार्मिंग करना चाह रहा है तो वो फार्मिंग कर सकता है, आर्मी में ज्वाइन करना चाहता है तो आर्मी ज्वाइन कर सकता है, या जो वो चाहे वो काम कर सकता है। ठीक है, क्या कहे सुभाष चंद्र बोस कि राइट टू वर्क क्या है, फंडामेंटल राइट, मतलब फंडामेंटल राइट की तरह ही राइट टू वर्क को माना गया था कि हर इंसान को काम करने का अधिकार है। ठीक है, समझ में आ गया, उसके पास राइट है काम करने का।
ये क्या है? ये forward bloc के ऑब्जेक्टिव्स हैं। क्लियर हुए? इसे नोट करिए, हम नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है INA, Indian National Army. Indian National Army क्या है ये देखते हैं। मतलब indian national army, मतलब उस टाइम पे जो जब ब्रिटिशर्स थे तब कौन सी आर्मी थी? इंडियन ब्रिटेन आर्मी, ठीक है, इंडियन ब्रिटेन आर्मी थी। जब सिंगापुर में मतलब जब ब्रिटिशर्स के कंट्रोल में थी वो जो आर्मी थी इंडिया में, आर्मी कहाँ थी? इंडिया की थी, लेकिन कंट्रोल किसका था? ब्रिटिशर्स का था। तो कौन सी आर्मी थी? Britain, sorry Indian Britain army, ठीक है। जब सिंगापुर से मतलब हार गए, थाउजेंड्स मैन थे, कौन? Indian prisoners of war. Indian prisoners of war क्या है? ये भी क्या है, ये एक आर्मी है जो मतलब वॉर के लिए भेज देते थे, कौन? ब्रिटिशर्स, ठीक है, मीन्स लड़ाई करने के लिए भेज देते थे। जब थाउजेंड्स ऑफ प्रिजनर इंडियन के, मतलब इंडियन प्रिजनर ऑफ वॉर के जो आर्मी में जो लोग थे, मेंस थे, वो किसके हाथ में आ गए? जापानीज़ के हाथ में आ गए। जब जापानीज़ के हाथ में वो आ गए, कब आए? जब सिंगापुर से वो हार गए थे, ठीक है, मतलब सिंगापुर से लड़ाई हुई, सिंगापुर से जब हार गए तो ये इंडियन प्रिजनर ऑफ वॉर के जो मैन थे वो किसके हाथ में आ गए? जापानीज़ के हाथ में आ गए। जब जापानीज़ के हाथ में आया तो जापानीज़ क्या किए, किसके हैंड ओवर कर दिए? वो सारे आर्मी के जो मैन थे उन्हें किसको हैंड ओवर कर दिए? कैप्टन मोहन सिंह को। कैप्टन मोहन सिंह, कैप्टन मोहन सिंह कौन थे? ये इंडियन ब्रिटेन आर्मी के ऑफिसर थे, ठीक है, इंडियन इंडियन ब्रिटेन आर्मी के ऑफिसर थे, इंडियन ऑफिसर थे कौन? मोहन सिंह कैप्टन थे, ठीक है। इनके हाथ में जो भी मतलब जो आर्मी थे वो किन के हाथ में दे दिए? मोहन सिंह के। कौन? जापानीज, ठीक है। इसके बाद बहुत से लोग मारे गए, बहुत से लोग मतलब जो थाउजेंड्स ऑफ लोग बचे थे वो हैंड ओवर कर दिया गया कैप्टन मोहन सिंह के हाथों में। फिर जो मोहन सिंह है तब से वो क्या सोचे कि अब हम ब्रिटेन आर्मी को ज्वाइन नहीं करेंगे, क्योंकि ब्रिटेन आर्मी से बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो रहा था। जो उसमें आर्मी के लोग थे उनका बहुत नुकसान हो रहा था, मतलब लड़ाई करने के लिए भेज देते थे उनके, मतलब इतनी ज़्यादा सेफ्टी नहीं रखी जाती थी उनके लिए, आर्मियों के लिए।
तो उससे क्या हो रहा था, बहुत ही नुकसान हो रहा था। बहुत से इंडियंस, मतलब जो आर्मी में ज्वाइन थे इंडियंस, वो मारे जा रहे थे। तब कैप्टन मोहन सिंह क्या डिसाइड किए कि हम ब्रिटेन आर्मी को ज्वाइन अब नहीं करेंगे। ठीक है, जापानीज से अप्रोच किए, मतलब मिले, क्या कहे कि हमें क्या करना है, एक अलग से डिफेंस सिस्टम बनाना है, मीन्स एक अलग ही आर्मी की, आर्मी का डिपार्टमेंट बनाना है। क्या बना दिए तब, indian national army. समझ में आया? कब बनाए? एंड ऑफ 1942 में। 1942 के एंड में indian national army को बना दिए। कैप्टन मोहन सिंह कहे कि हम ब्रिटिश आर्मी को ज्वाइन नहीं करेंगे। ठीक है, वो एक अलग आर्मी बना लिए indian national army के नाम से, और उसे क्या कहा जाता है, आज़ाद हिंद फौज भी कहा जाता है। मतलब indian national army भी नाम था और इसका एक और नाम था आज़ाद हिंद फौज। समझ आया? ये है आईएनए का first phase. Indian National Army बनने के बाद जो पहला फेज है वो ये है, on first September 1942 formed 16,300 men. Indian National Army बनने के बाद फर्स्ट सितंबर सब फर्स्ट सितंबर 1942 को कितने लोग ज्वाइन हुए? 16,300 मैन जो है उस टाइम पर हो गए थे किसमें, indian national army में। फिर क्या हुआ, दिसंबर 1942 में, मतलब जब धीरे धीरे मतलब कुछ टाइम बाद क्या हो गया, डिफरेंसेस आने लगे किसके बीच में, जापानीज आर्मी और इंडियन आर्मी के रोल और स्ट्रेंथ के बीच में डिफरेंसेस आने लगे। मतलब कि जो जापानीज़ के आर्मी थे वो भी काफ़ी कम हो गए थे, उनकी स्ट्रेंथ भी काफ़ी कम हो गई थी, और इंडियंस के लोग भी धीरे धीरे क्या हो रहे थे, कम होते जा रहे थे। ठीक है, मीन्स दिसंबर तक में, दिसंबर 1942 तक में डिफरेंस आ गया जापानीज़ आर्मी और इंडियन आर्मी के रोल और स्ट्रेंथ के बीच में। मतलब जापानीज़ की उतनी स्ट्रेंथ नहीं रह गई थी, जापानीज़ की आर्मियों में उतनी स्ट्रेंथ नहीं रह गई थी। धीरे धीरे क्या होने लगा, ये वीक होने लगी, जो इसकी स्ट्रेंथ थी आर्मी की वो कम होने लगी। Japanese have 2000 men, they wanted 20,000 men. Japanese के पास सिर्फ 2000 ही मैन थे, मतलब जापानीज़ के पास जो आर्मी के मैन थे वो कितने थे, सिर्फ 2000 थे। और indian national army में कितने चाहिए थे, 20,000 मैन चाहिए थे।
क्योंकि ब्रिटिशर्स से लड़ना है हमें, हमें किससे लड़ना है? ब्रिटिशर्स से लड़ना है। तो सिर्फ 2000 मैन में हम उनसे नहीं जीत सकते हैं। हमें कितनी आ, मतलब आईएनए indian national army में कितनी चाहते थे मोहन सिंह? 20,000 मैन चाहते थे, ठीक है। मतलब ये देखकर कि जो ब्रिटिशर्स है, जब वो देखे, ये देखे कि ये लोग जो मोहन सिंह है अभी तक हमारे में थे, मतलब ब्रिटेन इंडियन आर्मी के कैप्टन बना बना दिए थे, अब ये क्या कर दिए, नई पार्टी मतलब नई नया डिपार्टमेंट बना दिए, नया डिफेंस सिस्टम बना दिए आर्मियों का, indian national army, और, और उसमें सेनाओं को भी बहुत से लोगों को इकट्ठा भी करने लगे। तो ब्रिटिशर्स क्या कर मतलब हो गए, थोड़ा सा मतलब डर गए कि क्या करेंगे अब, हमें हटाने की कोशिश करेंगे। और पूरा कंट्रोल मतलब मोहन सिंह ही पूरा देख रहे थे, जो आर्मी थी उसके हेड कौन थे, मोहन सिंह ही थे indian national army के। तो उन्हें क्या कर लिया गया, अरेस्ट कर लिया गया। कौन? ब्रिटिशर्स। ब्रिटिशर्स कैप्टन मतलब ब्रिटिशर्स जो है वो मोहन सिंह को अरेस्ट कर लिए। उनके अरेस्ट होने के बाद रश बिहारी रश बिहारी जो है वो ट्राई किए indian national army को आ, मतलब लीग बनाए, मतलब काफ़ी लोगों को इकट्ठा किए, indian national army में बहुत से लोगों को ज्वाइन करने की कोशिश किए, लेकिन वो क्या हो गया, फेल हो गया। जो रश बिहारी जो है वो मोहन सिंह को भी मतलब वहाँ से जेल से बाहर करने के लिए कोशिश किए और लड़ाई लड़ने के लिए, स्ट्रगल करने के लिए भी बहुत सी कोश, कोशिश किए, बहुत स्ट्रगल किए, लेकिन वो क्या हो गया, वो फेल हो गया। उनका मिशन जो है वो फेल हो गया रश बिहारी का। इससे क्या हुआ कि बहुत से जो indian national army में जो मेन ज्वाइन थे इस टाइम पर भी, उनके मोहन सिंह के अरेस्ट होने के बाद भी जो मेंस ज्वाइन थे आर्मी में, वो भी क्या धीरे धीरे करने लगे, indian national army को छोड़कर जाने लगे, ठीक है। और फिर वापस से किसे ज्वाइन कर लिए, इंडियन प्रिजनर्स ऑफ वॉर को, ठीक है। क्यों ऐसा करने लगे? क्योंकि मोहन सिंह भी अरेस्ट हो गए थे और रश बिहारी जब उसको ट्राई किए कि हम इसको जोड़ें, एक मजबूत मतलब स्ट्रेंथ अच्छी बनाएं indian national army की, कि जिससे हम ब्रिटिशर्स के खिलाफ लड़ सके, तो वो भी क्या हो गया, वो भी फेल हो गया। इस वजह से indian national army में लोग जो लोग ज्वाइन भी थे वो भी क्या होने लगे, धीरे धीरे उसको छोड़कर जाने लगे और किसे वापस से ज्वाइन कर लिया, इंडियन प्रिजनर्स ऑफ वॉर को ज्वाइन कर लिए। जो कुछ लीडर्स थे जो लीडर्स थे वो भी क्या किए, उसको indian national army को छोड़ दिए। समझ में आया? ये क्या है, ये फर्स्ट सितंबर से ये फर्स्ट फेज़ है, ये फर्स्ट फेज़ है indian national army का। मतलब indian national army बनने के बाद जब उसको इकट्ठा करने लगे, स्ट्रगल करने की तरफ जाने लगे, तब का ये पहला फेज़ है। इसे नोट करिए, हम नेक्स्ट फेज़ देखते हैं इसका। नेक्स्ट है, ये indian national army का सेकंड फेज़ है। फर्स्ट फेज़ हम इसके पहले पढ़ चुके हैं, फर्स्ट सितंबर 1942 से स्टार्ट हुआ था। सेकंड फेज़ है, जब सेकंड फेज़ स्टार्ट हुआ indian national army का, तब Subhash Chandra Bose came Singapore on 2 July 1943। मतलब जब सेकेंड फेज स्टार्ट हुआ तब बैंकॉक से आ, मतलब बैंकॉक कॉन्फ्रेंस के लिए इनविटेशन भेजा गया सुभाष चंद्र बोस के पास। मतलब इनके पास बैंकॉक से इनविटेशन आया बैंकॉक कॉन्फ्रेंस में ज्वाइन करने के लिए। तब क्या किए सुभाष चंद्र बोस, उसको एक्सेप्ट किए उस इनविटेशन को, और कहाँ गए, सिंगापुर गए। किससे, जर्मनी और जापान की सबमरीन से। ठीक है, सब आ, सिंगापुर गए जापानीज और जापान और जर्मनी की सबमरीन से। कब गए, 2 जुलाई 1943 में गए। वहाँ पर जब ये सिंगापुर में गए बैंकॉक कॉन्फ्रेंस को ज्वाइन करने के लिए, तब इन्हें क्या कहने आ, कहा जाने लगा, नेताजी। ठीक है, ग्रीटेड एज नेताजी। यहाँ पर इन्हें क्या आ, मतलब नाम रख दिया गया इनका, नेताजी। ठीक है, तब तभी हम क्या कहते हैं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस। और नेताजी का क्या मतलब है, नेताजी का मतलब होता है ग्रेट लीडर। मतलब क्या है, ग्रेट लीडर। मतलब सिंगापुर के जो लोग थे वो क्या मानते थे, सुभाष चंद्र बोस को एक ग्रेट लीडर मानते थे, इस वजह से उनका नाम यहाँ पर नेताजी रख दिए। ठीक है, जब वापस आए सिंगापुर से, वापस आने के बाद नेताजी क्या किए, indian national army को चार्ज अपने पास ले लिए। ठीक है, जो indian national army का चार्ज है वो किनके पास आ गया, सुभाष चंद्र बोस के पास, मीन्स नेताजी के पास आ गया। कब, ट्वेंटी सिक्स अगस्त 1943 में। ट्वेंटी सिक्स अगस्त 1943 में नेताजी ने आईएनए का यानी indian national army का चार्ज अपने पास ले लिए।
और बहुत से चेंजेस किए indian national army में, बहुत से क्या किए उसमें चेंजेस किए। जैसे पहला ये है कि indian national army का दो हेडक्वार्टर बना दिया गया, दो हेडक्वार्टर बना दिए, कहाँ कहाँ पर? एक हेडक्वार्टर रंगून में बना दिए और दूसरा हेडक्वार्टर सिंगापुर में बना दिए। ठीक है, क्या किए नेताजी? indian national army का दो हेडक्वार्टर कहाँ पर? एक रंगून में, एक सिंगापुर में। समझ आया? नेक्स्ट क्या किए? रीऑर्गेनाइज कर दिए indian national army को, रीऑर्गेनाइज कर दिए, मतलब उसमें जो भी पुरानी चीज़ें थी उसको क्या किए, नया बना दिए। ठीक है, ज्वाइन न्यू, न्यू रिक्रूट्स, मतलब जो पहले से उसमें आर्मी, मतलब उसमें जो लोग ज्वाइन थे indian national army में, बहुत कम ही लोग ज्वाइन थे, क्योंकि बहुत से लोग क्या किए उसको छोड़कर चले गए, तो उसे भी क्या कर दिए, मतलब उन लोगों को भी ये हटा दिए और नए लोगों को ज्वाइन किया गया। ठीक है, रिक्रूट्स मतलब होता है जो लोग थे, मतलब जो आर्मी थी, जो एक आर्मी की फोर्स थी, उसको क्या नए लोगों को उसमें ज्वाइन कर लिए। मोर फंड्स कलेक्टेड, मतलब आर्मी के लिए, आईएनए indian national army के लिए फंड्स, ज़्यादा फंड्स को कलेक्ट किया जाने लगा, क्योंकि आर्मी है, उन्हें लड़ना किससे है, ब्रिटिशर्स से लड़ना है, तो उसके लिए काफ़ी वेपन्स भी चाहिए। और जो भी आर्मी में जो लोग आ, मतलब उसमें ज्वाइन हुए हैं उनके लिए वेजेस भी चाहिए, मतलब उनको सैलरी भी चाहिए उनको देने के लिए, मतलब इस वजह से ज़्यादा से ज़्यादा फंड्स को कलेक्ट किया जाने लगा, क्योंकि आर्मियों के मतलब आर्मी के जो लोग थे उनके खर्चे भी काफ़ी थे, काफ़ी वेपन्स भी बनाने थे, बहुत सी चीज़ें मतलब जैसे गन है, बहुत खर्चे थे, इस वजह से कलेक्ट करने लगे फंड्स, मीन्स ज़्यादा फंड्स कलेक्ट करने लगे। ठीक है, नेक्स्ट है women's regiment called Rani Jhansi regiment led by doctor Lakshmi Swaminathan. Women's regiment बना दिया गया। वुमेन्स रेजिमेंट मतलब ये जो थी यहाँ पर जो आर्मी ज्वाइन, मतलब क्या थे पहले, सिर्फ मैन थे, सिर्फ मैन ही आर्मी में ज्वाइन थे। सुभाष चंद्र बोस क्या कर दिए, वुमेन्स रेजिमेंट बना दिए। वुमेन्स रेजिमेंट मीन्स जो वुमेन्स आर्मी में ज्वाइन होना चाहती हैं वो इसमें ज्वाइन करें, मीन्स एक वुमेन्स की आर्मी बन गई। ठीक है, और उसे क्या कहा गया, रानी झांसी रेजिमेंट कहा गया। ठीक है, इसमें सिर्फ वुमेन्स थी और इसको लीड कौन करते थी, लक्ष्मी स्वामीनाथन करती थी। ठीक है, समझ में आया कि एक वुमेन्स के लिए भी मीन्स वुमेन्स रेजिमेंट भी बना दिया गया, जिसका नाम क्या रखे, रानी झांसी रेजिमेंट, और उसको लीड कौन करती थी, लक्ष्मी स्वामीनाथन। समझ आया?
इसमें क्या कि वुमेन्स भी लड़ाई करने के लिए तैयार थी, अपने इंडिया को इंडिपेंडेंट बनाने के लिए तैयार थी। ठीक है। यूथ विंग्स, यूथ विंग्स क्या है, मतलब जैसे वुमेन्स रेजिमेंट है, ये आर्मी में सिर्फ मेंस थे, इसमें वुमेन्स थी, तो इसमें क्या है यूथ विंग्स। यूथ विंग्स जो यूथ थे, मीन्स जिनकी एज काफ़ी कम थी, वो लोग भी क्या हुआ इसमें ज्वाइन करने लगे। ठीक है, वो भी लड़ने के लिए अपने आ, मतलब वो भी स्ट्रगल करने के लिए तैयार थे इंडिया के इंडिपेंडेंस के लिए। ठीक है, तो यूथ विंग्स को क्या कहा गया, टोक्यो बॉयज़ कहा गया। मतलब इसका नाम क्या रख दिए, टोक्यो बॉयज़। जैसे वुमेन्स रेजिमेंट का नाम रानी झांसी रेजिमेंट रख दिया गया था, वैसे ही यूथ विंग्स जो थे उनका नाम टोक्यो बॉयज़ रख दिया गया था। समझ आ गया इतना? मतलब ये सब कुछ चेंजेस किए गए indian national army में। जो मोहन सिंह बनाए थे indian national army, तो उसमें कुछ और चीज़ें थी। जब सुभाष चंद्र बोस चार्ज ले लिए indian national army का, तब उसमें और भी बहुत से चेंजेस कर दिए कि अगर हम ये सब चीज़ें चेंजेस करते हैं तो हमारी आर्मी की जो स्ट्रेंथ है वो और ज़्यादा मजबूत हो जाएगी। ठीक है, सुभाष चंद्र बोस के तीन बहुत ही फेमस स्लोगन हैं। कौन कौन से? Give me blood and I shall give you freedom. ठीक है, मतलब नेताजी क्या कहे कि तुम मुझे खून दो और मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। ठीक है, इसका मतलब ये है कि अगर आप सब लोग क्या करेंगे, हमारे साथ मतलब ज्वाइन करेंगे, हमें हमारी आर्मी को ज्वाइन करते हैं और ब्रिटिशर्स को यहाँ से हटाने में हमारी हेल्प करते हैं, तो इससे क्या होगा, आपको फ्रीडम मिलेगी। अगर आप इस डर से कि हमारी डेथ हो जाएगी अगर हम ब्रिटिशर्स को भगाते हैं तो हमारी डेथ हो जाएगी या हमको अरेस्ट कर लिया जाएगा, तो इससे हमारी जो मतलब जो हमारी कंट्री है वो इंडिपेंडेंट नहीं हो पाएगी। हमें सब लोगों को एक साथ मिलकर क्या करना है, ब्रिटिशर्स को यहाँ से हटाना है बिना डर के। ठीक है, दूसरा है जय हिंद का स्लोगन भी कौन दिए, नेताजी दिए, और दिल्ली चलो भी नेताजी का ही स्लोगन था, मीन्स सुभाष चंद्र बोस का स्लोगन था। समझ आया? ये तीन स्लोगन है। ये indian national army का सेकंड फेज है, फर्स्ट फेज हम इसके पहले पढ़ चुके हैं, इसे नोट कर लीजिए। इसके बाद हम इसके कुछ फीचर्स देखते हैं। नेक्स्ट है ऑब्जेक्टिव्स, यानी indian national army के ऑब्जेक्टिव क्या थे, मीन्स उनका उन, मेन एम क्या था, फाइट द ब्रिटिश, ब्रिटिश से लड़ना। मतलब indian national army का मेन ऑब्जेक्टिव यही था कि ब्रिटिशर्स से लड़ना है, ब्रिटिशर्स को इंडियन इंडिया से हटाना है। ठीक है, एंग्लो अमेरिकन फोर्सेस, जो एंग्लो अमेरिकन फोर्सेस हैं, जो इंडिया में एंग्लो अमेरिकन फोर्सेस है, उसे क्या करना है, उसे भी हमें हराना है और यहाँ से रिमूव करना है। ठीक, नेक्स्ट है गवर्नमेंट फॉर फ्री इंडिया, और ब्रिटिशर्स के यहाँ से हटा करके हमें क्या करना है, अपने फ्री इंडिया के लिए एक गवर्नमेंट बनानी है। ठीक है, फ्री इंडिया के लिए गवर्नमेंट बनानी है, कौन सी, इंडियन गवर्नमेंट। ये था main objective. Man power and money for war. Man power को बढ़ाना है indian national army से। क्या होगा, इस आर्मी को बढ़ाने से, मतलब indian national army को बनाने से क्या होगा, मैन पावर मीन्स बहुत से लोग क्या होंगे, इस आर्मी में ज्वाइन करेंगे, इससे मैन पावर क्या होगी, बढ़ेगी। और मनी फॉर वॉर, और इससे काफ़ी पैसे भी इकट्ठा हो सकते हैं, मतलब इकट्ठा किए जा सकते हैं वॉर के लिए, क्योंकि वॉर अगर लड़ते हैं कोई भी, अगर लड़ाई लड़ी जा रही है तो उसके लिए क्या होगा, बहुत से पैसे चाहिए, क्योंकि उनके रहने के खर्चे, उनके खाने के, और जो भी वेपन्स बनाए जाएंगे उन सब के। ठीक है, तो ये सब के लिए क्या चाहिए, मनी चाहिए। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि नेशनल आर्मी बनाने से बहुत से लोग इकट्ठा होंगे, यानी मैन पावर जो है वो इंक्रीज़ करेगी, ब्रिटिशर्स को हम हटा पाएंगे, मतलब कि ब्रिटिशर्स से हम लड़ सकते हैं, ब्रिटिशर्स की जो आर्मी है उससे हम लड़ सकते हैं, ब्रिटिशर्स को हम यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, अपने इंडिया को इंडिपेंडेंट बना सकते हैं, यहाँ पर हम अपनी गवर्नमेंट बना सकते हैं। तो इसलिए indian national army को बनाई गई थी, मतलब मेन एम यही था। समझ आ गया। indian national army के अचीवमेंट क्या है, मतलब उससे क्या क्या अचीवमेंट हुई और उससे क्या इम्पैक्ट पड़ा। तो पहले हम देख लेते हैं अचीवमेंट। लीडर कौन थे, मतलब आईएनए के लीडर कौन थे indian national army के, सुभाष चंद्र बोस थे। रेड फोर्ट ट्रायल्स, मतलब कुछ लोगों, मतलब पूरे इंडिया में सोल्जर्स को बांट दिया गया था कि कुछ सोल्जर्स जो हैं कहाँ पर रहेंगे, इस एरिया पर रहेंगे, कुछ सोल्जर्स जो है वो इस एरिया पर रहेंगे। तो वैसे क्या कर दिए, डिवाइड कर दिए। ठीक है, क्योंकि जो ब्रिटिशर्स हैं वो हर जगह फैले हुए थे, इसलिए हर जगह सोल्जर्स को भी फैला दिया गया।
Red Fort trials, Red Fort trials means Red Fort में तीन सोल्जर्स रखे गए थे। कौन कौन से? शाहनवाज खान को, जीएस ढिलोन और प्रेम सहगल को। इन्हें रेड फोर्ट दिल्ली में रखा गया था, मतलब उसकी सेफ्टी के लिए। तो इस वजह से इसे इन्हें क्या कहा जाता है? रेड फोर्ट ट्रायल्स कहा जाता है। कौन कौन थे? शाहनवाज खान, जीएस ढिलोन और प्रेम सहगल। नेक्स्ट है जवाहरलाल नेहरू, तेज बहादुर, भालू भाई देसाई भी, ये सब भी लोग इसमें शामिल हुए और सुभाष चंद्र बोस की हेल्प करने के लिए आ गए। ठीक है, मतलब इसको ज्वाइन किए और इनकी हेल्प करने के लिए तैयार हो गए। कौन कौन थे? जवाहरलाल नेहरू, तेज बहादुर और भालू भाई देसाई। ये क्लियर हुआ। नेक्स्ट, थ्री अपसर्ग्स, मतलब तीन जो है रिवॉल्ट हुए और बहुत ही मतलब बहुत ज़्यादा उससे किस पर इम्पैक्ट पड़ा? ब्रिटिशर्स को इम्पैक्ट पड़ा इससे। समझ आया? कौन कौन से? पहला तो है, मतलब और भी कई जगह रिवॉल्ट हुए थे, लेकिन ये कुछ बड़े रिवॉल्ट हुए थे। रिवॉल्ट हुए थे मतलब ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में लड़ाई की गई थी, ब्रिटिशर्स से लड़ाई लड़ी गई थी। पहला है 21 नवंबर 1945 में कलकत्ता में, कलकत्ता में 21 नवंबर 1945 में लड़ी गई। दूसरा 11 फरवरी 1946 में, 11 फरवरी 1946 में लड़ी, और किस लिए? सेवन ईयर सेंटेंस को आ, मतलब उसके प्रोटेस्ट के लिए, ठीक है, उसके खिलाफ सेवन ईयर सेंटेंस के खिलाफ थे। कौन? रशीद अली। जिससे क्या हुई, यहाँ पर रिवॉल्ट हुआ 11 फरवरी 1946 में। दो रिवॉल्ट हुए, कहाँ कहाँ? एक कलकत्ता में हुआ 21 नवंबर 1945 को, दूसरा रिवॉल्ट हुआ 11 फरवरी 1946 को, और तीसरा रिवॉल्ट हुआ 18 फरवरी 1946 को बॉम्बे में। कब हुआ? जब आर आई एन, जब आर आई एन किस पर थे? स्ट्राइक में थे। मतलब आर आई एन का मतलब क्या है? Royal Indian Navy, Royal Indian Navy, Royal Indian Navy उस टाइम पर हड़ताल पर थे, स्ट्राइक पर थे। कब? 18 फरवरी 1946 में। और तभी क्या हुआ बॉम्बे में, मतलब बॉम्बे में आर आई एन क्या कर रहे थे? स्ट्राइक कर रहे थे, मीन्स हड़ताल पर थे 18 फरवरी 1946 को। और तभी वहाँ पर क्या हुआ? रिवॉल्ट हो गया, मीन्स ब्रिटिशर्स से लड़ाई हो गई।
जब ये सोल्जर्स जो थे जब लड़ाई करने लगे तब आर आई एन के जो लोग थे, मीन्स रॉयल इंडियन नेवी के जो लोग थे, वो भी क्या हो गए, इस रिवॉल्ट में शामिल हो गए और ब्रिटिशर्स से लड़ाई करने लगे। समझ आया? और भी कई रिवॉल्ट हुए थे, जैसे कोलकाता में हुआ था, चेन्नई में हुआ था, कराची में भी हुआ था। मतलब रिवॉल्ट तो बहुत हुए थे, कई जगहों पर हुए थे, लेकिन ये जो रिवॉल्ट हुए हैं कोलकाता में और 21 नवंबर 1945 को, 11 फरवरी 1946 को और 18 फरवरी 1946 को ये बड़े रिवॉल्ट थे, जिससे ब्रिटिशर्स को बहुत ज़्यादा उस पर फ़र्क पड़ा था उन्हें। ठीक है, इससे इम्पैक्ट क्या पड़ा ब्रिटिशर्स को? ये इम्पैक्ट पड़ा कि अब क्या हुआ कि अब ब्रिटिशर्स का रूल जो है वो इंडिया से ख़त्म होने की तरफ जा रहा था, मतलब ब्रिटिशर्स वीक होते जा रहे थे। इस लड़ाई से ब्रिटिशर्स जो है वो वीक हो गए थे और मतलब धीरे धीरे किसकी तरफ जा रहे थे, ब्रिटिशर्स का रूल जो है वो धीरे धीरे ख़त्म होता जा रहा था इंडिया से। समझ में आ गया? मतलब 18 फरवरी 1946 की ये बात है। और भी बहुत से रिवॉल्ट हुए, समझ में आया? और इसके कुछ टाइम वैसे ही धीरे धीरे क्या होने लगा, ब्रिटिशर्स बहुत कमज़ोर हो गए और फिर इसके बाद जो हमारा इंडिया है वो इंडिपेंडेंट हो गया था। समझ आया? ये क्या है? ये indian national army के बारे में पढ़े हैं, ये ऑब्जेक्टिव है और ये अचीवमेंट और इम्पैक्ट है। इस चैप्टर में इतना ही टॉपिक है, जो टॉपिक्स और एक्स्ट्रा है वो सिलेबस से रिड्यूस कर दिए गए हैं। क्लियर हुआ? नोट कर लीजिए इसे। ये चैप्टर भी Chapter-9 Forward Bloc और Indian National Army हमारा कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट लेक्चर में हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Thank you for watching this lecture.